Hello everyone, welcome to our YouTube channel Unstoppable Engineers. तो आज हम फिर से कुछ previous year questions discuss करेंगे। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 143 से लेके क्वेश्चन नंबर 170 की तरफ, जहां पर SSC JE और IES के previous year questions होंगे। यह आज की इलेवंथ वीडियो है हमारी और पीडीएफ भी आपको क्वेश्चंस का मिल जाया करेगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में रहेगा। देखिए क्वेश्चंस जो हैं वो इजी लेवल के भी होंगे, थोड़े मॉडरेट के भी लग सकते हैं आपको, टफ भी लग सकता है, जो भी है वो आप पर डिपेंड करता है। फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया है एन आइडियल गैस, एक आइडियल गैस इसका टेम्परेचर बताया हुआ 27 डिग्री सेल्सियस पर उसको हीट किया जाता है, कांस्टेंट प्रेशर पे उसे हीट किया जाता है। कब तक हीट किया जाता है? जब तक कि वॉल्यूम जो है वो तीन गुना बढ़ ना जाए। पहले से जो वॉल्यूम है तीन टाइम्स जब तक बढ़ नहीं जाती तब तक उसे हीट किया जाता है। कहा गया बताओ कि फिर टेम्परेचर कितना हो जाएगा गैस का, जब वॉल्यूम तीन गुना बढ़ चुकी है तब गैस का टेम्परेचर कितना हो जाएगा, ये आपको बताना। ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन में है। यहाँ पर देखो सिंपल सा तरीका आपको नहीं पता, आपको फॉर्मूला इतना तो पता ही होगा। आइडियल गैस इक्वेशन जहाँ पर हम यूज़ करते हैं P one V one divide by T one equals to P two V two divide by T two, ये फॉर्मूला आप सभी यूज़ करते ही हो, है ना। तो यहाँ पर देखो अगर हम पी वन की बात करें, पी वन की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो उसको सिंपल पी रहने दो, क्योंकि प्रेशर तो यहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर है ना, तो पी वन को भी पी रहने दो और पी टू को भी पी मान के चल लो। तो यहाँ से तो सिंपल सॉल्व हो गया। वी वन की बात करें तो वी वन को आप इनिशियल वॉल्यूम मान के चलो, वी मान के चल लो, और we to की बात करें उसे थ्री वी मान के चल लो। समझ आ रहा है ना? वी वन को आप वी मान लो और we to आपके पास थ्री टाइम्स बढ़ गया था तो वो थ्री वी हो जाएगा। तो प्रेशर की वैल्यूज भी आपके समझ आ गई। प्रेशर को पी मान के चलो, वी वन को वी मान के चलो, वी टू को थ्री वी मान के चलो। टी वन आपको गिवन है ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस, इसे केल्विन में कन्वर्ट करना होगा, थ्री हंड्रेड केल्विन बन जाएगा। और टी टू आपको कैलकुलेट करना था, अब आप वो कैलकुलेट कर सकते हो। आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है इसका आंसर क्या होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है एक कैरनॉट हीट पंप है जो कि टेम्परेचर लिमिट्स में काम कर रहा है। टेम्परेचर लिमिट्स आपको गिवन है 277 डिग्री सेल्सियस और 27 डिग्री सेल्सियस। उसका सीओपी बताना है, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया था। सीओपी का फॉर्मूला आप सभी को पता होगा। अगर हम यहाँ पर हीट पंप की बात करते हैं तो हमारे पास फॉर्मूला रहता है T one divided by T one minus T two. अब यहाँ पे टी वन भी आपको गिवन है और टी टू भी आपको गिवन है। सिंपल पुट करो, सीओपी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। याद रखना टेम्परेचर हमेशा आपको केल्विन में चाहिए होता है, यहाँ पे सेल्सियस में गिवन है ना, उसे पहले केल्विन में कैलकुलेट कर देना। अब आपने इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आंसर क्या हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर कहा गया है pressure reaches a value of absolute zero. Pressure की बात करें वो एब्सोल्यूट जीरो तक पहुंच गया कब? अगर temperature minus two seventy three kelvin होगा तभी जो प्रेशर है वो एब्सोल्यूट जीरो पे पहुंच जाएगा, या वैक्यूम कंडीशन में, या अर्थ के सेंटर में ऐसा होगा, या फिर तब ऐसा होगा जब मॉलिक्यूलर मोमेंटम जो है वो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको बताना करेक्ट आंसर क्या होगा। मैं आपको बता दूं अगर टेम्परेचर के बारे में आप सोच रहे हो तो टेम्परेचर आपका जीरो केल्विन रहना चाहिए। ये माइनस टू सेवेंटी थ्री केल्विन की हम बात नहीं करते, जीरो केल्विन टेम्परेचर होता तो मान सकते थे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी ऑप्शन हो जाएगा। जब वहाँ पे वेलोसिटी वगैरह जीरो हो जाती है मॉलिक्यूल्स की, मतलब मॉलिक्यूलर जो मोमेंटम है वो जीरो हो जाएगा, इसका मतलब वहाँ पे वेलोसिटी वगैरह नहीं होगी, तभी आप मान सकते हो जो प्रेशर जो है वो एब्सोल्यूट जीरो तक पहुँच गया है। मतलब किसी भी तरह का वहाँ पे मोमेंट वगैरह वेलोसिटी वगैरह नहीं होनी चाहिए, वो पॉसिबल को होगा और डी ऑप्शन में वो पॉसिबल रहेगा।
आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है ड्रॉट की अगर हम बात करें लोकोमोटिव बॉयलर में वो किसकी हेल्प से प्रोड्यूस किया जाता है। ए ऑप्शन में कहा गया चिमनी की हेल्प से, बी में कहा गया सेंट्रीफ्यूगल फैन की हेल्प से, सी में कहा गया स्टीम जेट या फिर डी में कहा गया लोकोमोटिव। देखो अगर हम चिमनी की बात करें, चिमनी की हाइट थोड़ी ज़्यादा चाहिए होती है कभी कभी, और अगर लोकोमोटिव बॉयलर की बात करो तो वहाँ पे हम डिजायरेबल नहीं रहता कि आपको ज़्यादा हाइट वाली चिमनी लगा सकते हो, तो ए ऑप्शन तो हो नहीं सकता। सेंट्रीफ्यूगल फैन वगैरह की बात करें, वहाँ पे पावर कंज्यूम करेंगे और हमें चाहिए नहीं कि लोकोमोटिव बॉयलर में हम पावर को कंज्यूम वगैरह करवाएं, वहाँ पे तो हमें पावर चाहिए, तो बी ऑप्शन भी हम वहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते। लोकोमोटिव तो क्या ही कर लेगा वहाँ पर। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टीम जेट, क्योंकि हम चाहते जो एंड में जो प्रेशर वगैरह है वो थोड़ा सा कम अगर हम किसी तरह से बना दें तो यहाँ पे फिर ड्रॉट का सिस्टम पूरा अरेंजमेंट वहाँ पे हो जाएगी और प्रेशर लास्ट में कम आप किसकी हेल्प से कर सकते हो, स्टीम जेट की हेल्प से कर सकते हो। सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है बॉम्ब कैलोरीमीटर को हम किस लिए यूज़ करते हैं। Bomb calorimeter is use to determine the calorific value of, इतना तो आपको बता दें कि कैलोरीफिक वैल्यू मेजर करते हो, किसकी मेजर करते हो, सॉलिड फ्यूल की, गैशियस फ्यूल की, या फिर सॉलिड और गैशियस दोनों की करते हो, या फिर सॉलिड और लिक्विड दोनों की करते हो। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सॉलिड की भी करते हो और लिक्विड की भी कैलोरीफिक वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आप बॉम्ब कैलोरीमीटर को यूज़ करते हो। तो ये कर, कर, इसका जो आंसर है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है what are the forces that influence the problem of fluid statics. मतलब फ्लूइड स्टैटिक्स में हम किस किस की study करते हैं आपको ये बताना है, किस किस पर ध्यान दिया जाता है। यहाँ पर आपको बता दूं, ऑप्शन ए में कहा गया ग्रेविटी विस्कस फोर्स दोनों को ध्यान में रखा जाता है, बी में कहा गया ग्रेविटी और प्रेशर फोर्स दोनों को ध्यान में रखा जाता है, सी में कहा गया विस्कस और सरफेस टेंशन फोर्स को ध्यान में रखा जाता है, डी में कहा गया ग्रेविटी और सरफेस टेंशन फोर्स को ध्यान में रखा जाता है। इससे पहले आपको बताना चाहूँगा हमारे इसी चैनल में आपको mechanical engineering की प्लेलिस्ट मिलेगी जहाँ पे आपको previous year question की जो बाकी वाली वीडियोज़ हैं वो मिल जाएंगी, और साथ ही साथ ऐसी वीडियोज़ भी वहाँ पर मिलेंगी जहाँ पे जैसे एफएम की एक वीडियो मिलेगी जहाँ पर मैं आपको एफएम कंप्लीट करवा चुका हूँ SSC je के अकॉर्डिंग, जहाँ पे आपको बेसिक कंसेप्ट सारे कवर हो जाएंगे एक ही वीडियो में। वैसे thermodynamics भी है, आईसी इंजन भी है, SOM भी है, इस तरह की कई सारे वीडियोस आपको mechanical engineering की प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे, आप वहाँ पर जाकर विजिट जरूर करना। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा ग्रेविटी एंड प्रेशर फोर्स, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। मतलब फ्लूइड स्टैटिक्स में हम ग्रेविटी और प्रेशर फोर्स पे ही ध्यान देते हैं, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है किसी फ्लोटिंग बॉडी की स्टेबिलिटी की कंडीशंस की बात करें, कोई फ्लोटिंग बॉडी स्टेबल कंडीशन में कब रहेगी। ए ऑप्शन में कहा गया है जब सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो सेंटर ऑफ बायोन्सी के नीचे रहेगा, मेटासेंट्रिक हाइट नेगेटिव रहेगी, मेटासेंट्रिक हाइट पॉजिटिव रहेगी, मेटासेंट्रिक हाइट जीरो रहेगी। इस तरह का अगर आप डायग्राम बना के चलो तो ये मेटासेंट्रिक हाइट कुछ यहाँ पर आ जाएगी, तो यहाँ पे जी हमेशा ऊपर की तरफ रहता है फ्लोटिंग बॉडी के केस में, बी हमेशा नीचे की तरफ रहता है। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो बिलो होगा ऐसा तो हो नहीं सकता, ए ऑप्शन हो नहीं सकता। मेटासेंट्रिक हाइट नेगेटिव हमने कभी पढ़ा नहीं कि मेटासेंट्रिक नेगेटिव रहेगी तो स्टेबल कंडीशन रहेगी। मेटासेंट्रिक हाइट जब पॉजिटिव रहेगी तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, बॉडी जो स्टेबल कंडीशन में रहेगी, इसका मतलब सी ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा।
आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे कहा गया है which one of the following is measured by rotameter. Rotameter की हेल्प से आप किस चीज़ को मेजर करते हो ये आपको बताना है। वेलोसिटी फ्लूइड की, डिस्चार्ज फ्लूइड का, या फिर विस्कोसिटी फ्लूइड की, या फिर रोटेशनल स्पीड को आप मेजर करते हो रोटामीटर की हेल्प से। यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर डिस्कस करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, छोटा सा टारगेट रख के हम चलेंगे, सिर्फ 100 लाइक्स का हम टारगेट रखेंगे। मुझे उम्मीद है आप लाइक करोगे और टारगेट अचीव करवाने में हमारी हेल्प करोगे, क्योंकि आज इलेवंथ वीडियो है हमारे जहाँ पर हम 170 क्वेश्चन तक पहुँच गए, बट आज तक हमारा एक भी टारगेट यहाँ पे अचीव नहीं हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आज के video को आप शेयर भी करोगे और लाइक भी करोगे ताकि हमारा टारगेट ये वाला अचीव हो जाए। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, हम वॉल्यूमेट्रिक फ्लो की बात करें, डिस्चार्ज की बात करें, वो हम मेजर करते हैं रोटामीटर की हेल्प से। इसका मतलब बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और मैं आपको बताता भी हूँ, अगर आप SSC JE की प्रिपरेशन कर रहे हो, जब तक आपका एग्जाम आएगा तब तक हम क्या पता कितने क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। और आपको मैं बताया भी था मैंने, कम से कम आपको कम से कम 50 क्वेश्चन यहाँ से देखने को जरूर मिलेंगे आपको। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है which of the following is not an essential component of any refrigeration system where refrigeration effect is produced by vaporization of refrigerant. मतलब सिंपल कहा गया है रेफ्रिजरेशन सिस्टम में कौन सा ऐसा कंपोनेंट है जो एसेंशियल नहीं है, कंप्रेसर, कंडेंसर, इवेपोरेटर या फिर एक्सपेंशन डिवाइस। देखो कंडेंसर की बात करो, इवेपोरेटर की बात करो, एक्सपेंशन डिवाइस की बात करो, ये किसी भी रेफ्रिजरेशन सिस्टम में इंपॉर्टेंट है। बट अगर हम कंप्रेसर की बात करें, अगर जब हम वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम की बात करते हैं वहाँ पे कंप्रेसर की जरूरत नहीं पड़ती है, तो इसका मतलब ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये इतना कंपलसरी नहीं है, बाकी चीज़ें तीनों इंपॉर्टेंट हैं, तो फिर ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे थोड़ा तेज़ी से बढ़ रहे हो क्योंकि क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा हैं इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है choice of refrigerant depends upon. अगर हम रेफ्रिजरेंट की चॉइस की बात करें वो किस पे डिपेंड करता है। ए में कहा गया रेफ्रिजरेटिंग कैपेसिटी के ऊपर, दूसरे में कहा गया टाइप ऑफ कंप्रेसर यूज्ड, तीसरे में कहा गया सर्विस रिक्वायर्ड। देखो तीनों ही चीज़ें जो है ना, अगर आपको रेफ्रिजरेंट कोई भी चूज़ करना है तो तीनों चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। इसका मतलब जो स्टेटमेंट डी ऑप्शन है, मतलब तीनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगी, 1 2 3 तीनों की जरूरत पड़ती है, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, यहाँ पर हम बात करते हैं, कहा गया है main object of Morse test is to find out. जो मोर्से टेस्ट की अगर हम बात करते हैं उसका मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पर क्या रहता है वो आपको बताना है। ए ऑप्शन में कहा गया पेट्रोल इंजन की परफॉर्मेंस के लिए आप मोर्से टेस्ट करते हो, बी में कहा गया डीजल इंजन की परफॉर्मेंस के लिए करते हो, सी में कहा गया फ्रिक्शनल पावर के लिए करते हो, डी में कहा गया इंडिकेटेड पावर के लिए करते हो। जहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो फ्रिक्शनल पावर आप मेजर करते हो ना वहाँ से मोर्से टेस्ट के लिए, तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये चीज़ बताना है कि क्या आप हमारी वीडियोस को रेगुलरली देखते हो, क्या ये वीडियोस आपके लिए बेनिफिशियल हैं। एक बार वो कमेंट ज़रूर कर देना, मुझे फीडबैक ज़रूर देना ताकि मुझे लगे कि हाँ मुझे क्वेश्चन की क्वांटिटी बढ़ानी चाहिए नहीं बढ़ानी चाहिए। आपका फीडबैक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए कमेंट सेक्शन में पार्टिसिपेट ज़रूर करना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है सुपर चार्जिंग, जो अगर हम इंजन की सुपर चार्जिंग की बात करते हैं उसका पर्पज़ क्या है। ए में कहा गया कि पावर आउटपुट बढ़ाना का जो हम चाहते हैं कि पावर आउटपुट बढ़ाए इसलिए सुपर चार्जर को यूज़ करते हैं। बी में कहा गया स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन को कम करना चाहते हैं। सी में कहा गया नॉइस ऑफ इंजन कम करना चाहते हैं। डी में कहा गया कूलिंग जो सिलेंडर है उसको इंप्रूव करना चाहते हैं। सुपर चार्जिंग का मतलब क्या, हम ब्रीदिंग बढ़ाते हैं ना, सिलेंडर इंजन सिलेंडर की जो ब्रीदिंग रेट है उसको बढ़ाते हैं, इसका मतलब क्या है, पावर आउटपुट हमें चाहिए तभी हम वो काम करते हैं। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, पावर आउटपुट बढ़ाने के लिए हम सुपर चार्जर यूज़ करते हैं।
आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे कहा गया है आर्क वेल्डिंग की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे जो आर्क क्रिएट की जाती है इलेक्ट्रोड के बीच में और वर्क की वर्क के बीच में, वर्क पीस के बीच में, वो किसकी हेल्प से की जाती है? करंट के फ्लो की हेल्प से, वोल्टेज, मटेरियल की थिकनेस या रेजिस्टेंस की हेल्प से। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो फ्लो ऑफ करंट हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, एनटीपी का मतलब क्या आपको बताना है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर एनटीपी का जो मतलब रहता है वो नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर रहता है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ हम आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है इन्वर्जन ऑफ मैकेनिज्म क्या है। मैकेन-, इन्वर्जन की जो हम बात करते हैं मैकेनिज्म में, उसका मतलब क्या है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए ए में कहा गया है हायर पेयर को लोअर पेयर में चेंज करने को इन्वर्जन कहते हैं। ऑब्वियसली बात है इन्वर्जन के बारे में हमने पढ़ा है कई बार, टॉम की वीडियोस भी हमारे चैनल पर वहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि इन्वर्जन का मतलब क्या है। आपको कई तरह के मैकेनिज्म चाहिए, कई तरह के आपको आउटपुट वगैरह चाहिए, उसके लिए आप क्या करते हो किसी भी काइनेमेटिक चेन के एक लिंक को फिक्स कर देते हो, उसके हिसाब से आपको कोई ना कोई मैकेनिज्म मिलता है। तो मतलब आप डिफरेंट डिफरेंट लिंक्स को काइनेमेटिक चेन के फिक्स करते हो मैकेनिज्म प्रोड्यूस करने के लिए, ऑब्टेन करने के लिए। तो इन्वर्जन का मतलब भी ये है। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है सोल्डर की बात करते हैं, हम सोल्डरिंग की बात करते हैं ना, वेल्डिंग वगैरह में, ये भी हम पढ़ चुके हैं वेल्डिंग की प्लेलिस्ट है हमारे चैनल पर। तो सोल्डरिंग जो है वो क्या है, किसका एलॉय है, तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। टिन और लेड का यहाँ पे एलॉय रहता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया पास्कल सेकंड किसकी यूनिट है, पास्कल सेकंड किसकी यूनिट है, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो मैं आपको बताता हूँ, ए में कहा गया प्रेशर के साथ यूनिट है, बी में कहा गया काइनेमेटिक विस्कोसिटी, सी में कहा गया डायनेमिक विस्कोसिटी, डी में कहा गया सरफेस टेंशन। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि पास्कल सेकंड जो है वो किसकी ऐसा यूनिट है। ये हम बड़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, इसका आंसर आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। यहाँ से मुझे पता भी लग जाएगा कौन कौन इस video को यहाँ तक देख रहा है, क्योंकि अगर जो देख रहा होगा वो आंसर जरूर करेगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, यहाँ पे बात, कहा, बात करते हैं। यहाँ पे कहा गया है spindle of a machine tool is subjected to the following type of load. अगर हम मशीन टूल की बात करें तो स्पिंडल रहता है उसमें किस तरह का लोड लग रहा होता है, ये आपसे पूछा गया है। ए में कहा गया उसमें टॉर्शन लोड लगता है, बी में कहा गया बेंडिंग लोड, सी में कहा गया एक्सियल कंप्रेसिव लोड, डी में कहा एक्सियल टेंसाइल लोड। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे स्पिंडल की बात कर रहे हैं, इसमें टॉर्शन लोड लगता है ना, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ हम आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर एक क्वेश्चन मुझसे स्किप हो गया, वहाँ पे कहा गया था कि अगर हम बात करते हैं म्यू की, मतलब पॉइजन रेशियो की बात करते हैं, उसकी वैल्यू जो है किससे कम रहती है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर था वो था 0.5 से कम रहती है म्यू की वैल्यू, तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया था। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, यहाँ पर बात करेंगे, कहा गया है हेरिंग बोन गियर कौन से होते हैं, ये आपको बताना है। ए ऑप्शन में कहा गया डबल हेलिकल गियर, बी में कहा गया स्पर गियर, सी में कहा गया लार्ज वॉर्म गियर, डी में कहा गया स्पाइरल गियर। तो हेरिंग बोन गियर की बात करें उसका दूसरा नाम भी डबल हेलिकल गियर है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, यहाँ पर बात कर रहे थे, कहा गया relationship between number of links and number of pair, इनके बीच में रिलेशनशिप का फॉर्मूला जो है और रिलेशनशिप है वो कौन सा है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो L equals to two P minus four हो जाएगा, मतलब सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
करंट मीटर एक डिवाइस है, किसको मेजर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है? करंट मेजर को, करंट मीटर को विस्कोसिटी मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं या फिर वेलोसिटी मेजर करने के लिए, करंट मेजर करने के लिए, प्रेशर मेजर करने के लिए। तो आपको बताना चाहूँगा करंट मीटर की जब हम बात करते हैं तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे वेलोसिटी आपको मेजर करनी है, कोई ओपन चैनल है वहाँ पे किसी पॉइंट में आपको वेलोसिटी मेजर करनी है, वहाँ पे करंट मीटर को हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं। कहा गया रिलेशनशिप आपको बताना है टूल लाइफ के बीच में और कटिंग स्पीड के बीच में, जहाँ पे एन और सी कांस्टेंट रहते हैं वो कौन सा रिलेशनशिप आपको बताना है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा, वो बिल्कुल सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये हम भी पहले डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कहा गया है ब्लैक कलर की बात करें वो जनरली किस पर पेंट किया जाता है। हमने गैस वेल्डिंग के बारे में भी पढ़ा है, वेल्डिंग की प्लेलिस्ट है वहाँ पर। जो ब्लैक कलर है वो किस पे पेंट किया जाता है? ऑक्सीजन का जो सिलेंडर रहता है उसमें ब्लैक कलर पेंट किया जाता है, या एसिटिलीन का जो सिलेंडर रहता है उसमें ब्लैक कलर की पेंटिंग की जाती है, हाइड्रोजन सिलेंडर में की जाती है, इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ पर देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑक्सीजन वाला सिलेंडर हो जाएगा। वहाँ पर रहता है ना ऑक्सीजन का सिलेंडर रहता है, एक एसिटिलीन का सिलेंडर रहता है। अगर इंडिया की बात करें, इंडिया में जो ऑक्सीजन का सिलेंडर रहता है वहाँ पे जो कलर किया जाता है, पेंट किया जाता है वो ब्लैक कलर का किया जाता है। जबकि अगर हम यूएसए वगैरह की बात करें वहाँ पे ग्रीन कलर का पेंट रहता है। तो एसिटिलीन सिलेंडर में मैरून टाइप का, रेड टाइप का पेंट पेंट वहाँ पे रहता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए वाला हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं, कहा गया है मेटासेंट्रिक हाइट जो किसके किसके बीच का डिस्टेंस रहता है। तो यहाँ पे बिल्कुल जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेटासेंटर और सेंटर ऑफ ग्रेविटी के बीच जो डिस्टेंस रहता है उसे हम बोलते हैं मेटासेंट्रिक हाइट। हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, कहा गया centre of gravity of the volume of liquid displaced. कोई मतलब मान के चलो पानी यहाँ पे भरा हुआ है, कोई चीज़ आपने यहाँ पे डाल दिया है तो यहाँ से कुछ ना कुछ लिक्विड डिस्प्लेस हो गया है। जो लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है उसके जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा उसे हम क्या कहते हैं? मेटासेंटर कहते हैं, सेंटर ऑफ बॉयंसी कहते हैं, सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं, सेंट्रॉइड कहते हैं। उसे हम सेंटर ऑफ बॉयंसी कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशन जो है न्यूटनियन फ्लूइड का वो किस तरह का रहता है? हाइपरबोलिक, इनवर्स टाइप, लीनियर या पैराबोलिक। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा, लीनियर वो रहता है। तो यहाँ पे आपको सब कुछ समझ आ गया होगा, उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा, आपकी रिविजन अच्छे से चल रही होगी यहाँ पर। बस जो हमने हंड्रेड लाइक से टारगेट रखा है वो आपने लाइक करके अचीव करवाने में हमारी हेल्प करनी है। video को शेयर करें और mechanical engineering की प्लेलिस्ट है वहाँ पे जाके पुरानी वीडियोस को देख सकते हो। किसी भी तरह का डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछना। थैंक यू, जय हिंद।